Very good morning students. Welcome to Fun and Learn Home Learning. Today I am presenting Math subject for Standard 3rd, Chapter 12, Can We Share Part 3. बच्चों प्रीवियस पार्ट में हमने बहुत सारी एक्सरसाइज डिस्कस की थी। आई होप वो एक्सरसाइज आपने टेक्स्ट बुक में एंड नोटबुक में कंप्लीट कर दी होगी। सो लेट्स स्टार्ट बच्चों, आगे की एक्सरसाइज में हम देखेंगे page number 173 Open your page number 173. Jumping animals. A frog jump two steps at a time. A squirrel jump three step, steps at a time. Rabbit jump five steps at a time. Horse jump 15 steps at a time. And kangaroo jumps 30 steps at a time. है ना? ये तो इंफॉर्मेशन हो गई। अभी बच्चों इस पे हम आगे के क्वेश्चंस के आंसर लिखेंगे। Use the path on the next page and find out in how many in how many jump the frog reach reach thirty. तो बच्चों पहले हम आगे देख लेंगे। अभी थर्टी जॉब फ्रॉग जब जंप मारता है तो at a time two numbers की टू स्टेप्स करता है है ना? That means thirty divide by two two one ज़ा टू है ना? टू वन ज़ा टू तो यहाँ पे लिखा टू थ्री में से टू गए वन नीचे आया ज़ीरो तो टू फाइव ज़ा टेन दैट मीन्स फिफ्टीन आंसर आएगा। फिफ्टीन जंप मारेंगे फ्रॉग जब फिफ्टीन जंप मारेगा तब थर्टी पे पहुंचेगा। चलो देखते हैं। सी फ़र्स्ट फ़र्स्ट जब आया फ्रॉग फ़र्स्ट जंप मारेगा तब टू पे पहुंचेगा। टू पे फिर सेकंड पे फोर थर्ड पे सिक्स फोर्थ पे एट है ना? एट फिर फिफ्थ पे टेन फिर सिक्स जंप फिर सेवन जंप फिर एट जंप फिर नाइन जंप फिर tenth tenth jump and eleventh पे वो ट्वेंटी टू पे ट्वेल्थ पे वो ट्वेंटी फोर पे पहुंच गया बच्चों ट्वेल्थ पे एंड ट्वेल्व पे पहुंच गया, थर्टीन पे वो सिक्स ट्वेंटी सिक्स पे पहुंचेगा, फोर्टीन पे ट्वेंटी एट एंड फिफ्टीन पे वो थर्टी जंप थर्टी तक पहुंच गया, है ना। दैट मीन्स फ्रॉग ने कितने जंप मारे? फिफ्टीन जंप, है ना। तो in how many jumps will squirrel reach at twenty seven? Twenty seven पे अगर उसको पहुंचना है तो यहाँ पे हमको दिया है a squirrel jump three steps, three steps at a time, that means twenty seven divide by three. तो थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर एंड थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन। तो बच्चों इसका मतलब क्या हुआ? यस, नाइन जंप जब मारेंगे स्क्वायरल तब वो ट्वेंटी सेवन पे पहुंचेंगी, है ना। तो हम चलो देखते हैं नाइन जंप होते हैं स्क्वायरल के। Let start from zero, first, second, third, fourth, fifth, fifth, sixth and seventh, eight. Eight पे वो ट्वेंटी फोर पे पहुंची तो नाइन पे वो ट्वेंटी सेवन पे पहुंच जाएंगी, है ना। Now which number will kangaroo jump in reach in two jumps? Two jump पे कांगारू कितने पे पहुंच जाएगा? तो देखते हैं कांगारू का वन स्टेप कितना होगा? थर्टी स्टेप। थर्टी स्टेप पे कांगारू का जंप जो ज़ीरो पे से वो थर्टी स्टेप पे आता है तो सेकेंड उसका कहाँ पे होगा? थर्टी इंटू टू, तो thirty into two that means sixty पे जाएगा, है ना। Thirty into two that means sixty पे जंप करेगा। Who all meet at fifteen number? कौन कौन फिफ्टीन नंबर पे मिलेगा? तो बच्चों देखो फिफ्टीन नंबर पे कौन मिलेगा? जंप तो आए, अरे फ्रॉग नहीं आएगा, फ्रॉग नहीं आएगा। फिफ्टीन नंबर पे कौन मिलेगा? यस, फिफ्टीन नंबर पे कांगारू भी मिलेगा। नहीं, कांगारू थर्टी पे डायरेक्टली होता है। वेट, स्क्वेरल स्क्वेरल फिफ्टीन नंबर पे जंप करेंगी क्योंकि थ्री के टेबल में क्या आता है? फिफ्टीन आता है। Rabbit yes five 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 three ज़ा फिफ्टीन है ना? तो रैबिट भी फिफ्टीन पे आएगा और हॉर्स हॉर्स भी आएगा, है ना? तो कित कौन कौन से एनिमल आएँगे? स्क्वेरल, रैबिट एंड हॉर्स, ये फिफ्टीन नंबर पे मिल सकते हैं। Will the rabbit ever at number eighteen? Number eighteen पे रैबिट कभी आ सकता है? नो। क्यों नहीं? क्योंकि रैबिट कैसे जंप करेगा? फाइव फाइव से। दैट मीन्स फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, यानी वो टेन पे आएगा, फिफ्टीन पे आएगा, ट्वेंटी पे आएगा, तो एटीन पे आ ही नहीं सकता, है ना? गॉट इट बच्चों? Now how many jumps rabbit, how many jumps rabbit equal to one jump of horse? तो हॉर्स का वन जंप कितना है? फिफ्टीन का। हॉर्स का वन जंप कितना है? फिफ्टीन का। एंड रैबिट का वन जंप कितना है बच्चों? यस, बोलो बोलो। यस, रैबिट का फाइव है। तो फिफ्टीन फाइव ज़ा कितना होता है? यस, फिफ्टीन को अगर फाइव से डिवाइड किया तो फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, है ना? दैट मीन्स रैबिट के three jumps is equals to horse का वन जंप होता है। How many jumps of horse equal to two jumps of kangaroo? Kangaroo के टू जंप्स दैट मीन्स सिक्सटी होता है और हॉर्स का एक जंप दैट मीन्स फिफ्टीन होता है। तो सिक्सटीन डिवाइड बाय फिफ्टीन किया तो कितना होगा? Yes, sixteen divide by fifteen, that means four jump. Four jump जब हॉर्स करेगा तब वो कांगारू के टू, टू जंप के इक्वल होगा। Which is the smallest number where the frog and squirrel will meet? तो कौन से? यस, स्क्वेरल की एट अ टाइम जंप कितनी होती है? थ्री एंड फ्रॉग की टू, तो टू थ्री ज़ा सिक्स, तो मिनिमम वो सिक्स पे मिल सकते हैं। स्मॉलेस्ट नंबर सिक्स है ना? और स्मॉलेस्ट नंबर सिक्स है, फिर ट्वेल्व पे मिल सकते हैं, है ना? ऐसे आगे आगे बढ़ेंगे।
ये समझ में आया बच्चों? नाउ हमने लास्ट टाइम मल्टीप्लिकेशन के ऐसे टेबल किए थे, है ना? How quick are you? Divide into divide into groups of two using two times table. तो बच्चों पहले क्या करना है, टू नाइन ज़ा एटीन, है ना, टू नाइन ज़ा एटीन। ये देखो, एंड एटीन को अगर टू से डिवाइड गया तो we get nine, है ना। एटीन जो एटीन का डिवाइडन है वो मल्टीप्लिकेशन में आंसर होता है, तो ये इसकी हिंट है, है ना। और एटीन डिवाइड बाय नाइन किया तो we get answer to हो गया। That means ये देखो बच्चों, आंसर को जैसे डिवाइजर को आंसर से मल्टीप्लाई किया तो हमको डिवाइडन मिलेगा, नाइन टू ज़ा eighteen. Got it? Sixteen divide by two, that means two eight ज़ा सिक्सटीन होगा, और टू एंड एट को मल्टीप्लाई करेंगे तो we get eight to ज़ा सिक्सटीन, है ना। Twenty divide by two that means ten, और two into ten that means twenty. Dash dash divide by two is equals to seven, तो हमको क्या करना पड़ेगा, टू इंटू सेवन, तो we get answer two seven ज़ा फोर्टीन। तो यहाँ पे क्या आएगा बच्चों, फोर्टीन। अभी टू टेन ज़ा क्या होता है, two into ten it get answer twenty. तो यहाँ पे क्या आएगा बच्चों, twenty. Twenty divide by two किया तो we get answer ten. Got it? Now eight and answer four दिया हुआ है, है ना। एट को किससे डिवाइड किया तो we get answer four. Yes, eight को टू से डिवाइड किया so we get answer two. तो टू फोर ज़ा eight, two into five that means ten, and ten को अगर टू से डिवाइड किया तो we get answer five. Got it? Now Ten divide by five that means two, five two ज़ा, देखो फाइव टू ज़ा क्या आएगा ten, ten divide by five तो फाइव फोर ज़ा twenty, that means five and four is twenty. Two के टेब फाइव का टेबल बना ना, यस। आपको रिलेशन पता चला बच्चों? यस, जो उसका डिवाइडेंड होता है वो मल्टीप्लिकेशन में आंसर होता है। Fifteen five, fifteen divide by five that means three, है ना। डिवाइजर एंड क्वोशंट को मल्टीप्लाई करेंगे five into three, so we get an divider, that means answer fifteen. तो वो इस हिसाब से बच्चों आपको ये फिलिंग द ब्लैंक्स कंप्लीट करनी है। यहाँ पे बच्चों हमारा सेम सेम वे से आपको टेन का टेबल बनाना है, तो यू गेट एन आंसर। फिर इसमें आपको आगे का फिलिंग द ब्लैंक्स करना है, जैसे कि four, four divide by dash dash you get answer two, तो four divide by two so you get answer two, है ना। दैट मीन्स टू टू ज़ा फोर। टू से हम किस किसको मल्टीप्लाई करेंगे तो वी गेट आंसर फोर, तो टू टू ज़ा फोर, तो यहाँ पे हम टू लिख सकते हैं। गॉट इट? तो बच्चों आपको ये फिलिंग द ब्लैंक्स खुद से करनी है। दिस इज योर होमवर्क। ये आपके टेबल्स के ऊपर ही है, इट्स वेरी सिंपल, तो ट्राई इट, है ना। This is your homework. Now नीचे का पजल, पजल देखते हैं। क्या है puzzle? Divide the clock face into three parts so that the sum of the number in each part is the same. तो बच्चों हमको ये क्लॉक को इक्वली थ्री पार्ट्स में डिवाइड करनी है, है ना। तो हर एक पार्ट का एडिशन सेम आएगा। दैट मीन्स अभी ये देखो बच्चों, ये एक पार्ट दिया हुआ है, है ना, ये एक पार्ट दिया हुआ है, ये पार्ट के एडिशन कितना होगा? Eleven plus twelve plus one plus two, that means eleven plus twelve is a twenty three, twenty three and three is twenty six, है ना। ट्वेंटी सिक्स एडिशन आनी चाहिए। तो बच्चों अभी ट्वेंटी सिक्स एडिशन किसकी किसकी आती है, चलो देखते हैं।
तो बच्चों अगर आप ऑब्जर्व कर रहे हो तो सपोज ये लाइन, तीसरी लाइन हम यहाँ पे ड्रॉ करें तो ये कितना होता है, six plus five eleven and eight plus seven is fifteen. Fifteen and eleven it becomes yes twenty six. तो थर्ड पार्ट भी ट्वेंटी सिक्स आना चाहिए। तो चलो चेक करते हैं। अभी nine, nine plus ten is nineteen and three plus four is seven. तो नाइनटीन प्लस सेवन इज कितना होता है, nine plus seven is sixteen, carry one, that means twenty six. तो हमको क्या करना पड़ेगा बच्चों, यस, कहाँ पे लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी, यहाँ पे। तो क्लॉक के थ्री इक्वल पार्ट्स हो गए। तो बच्चों यहाँ पे हमारा ये पार्ट ख़त्म होता है। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Till then have a great day. Bye.